कि नमस्कार दोस्तों मैं जितन दुकुमाज जे केला अफुनिक से दोस्तों देखिए मेरे पास एक सोनी की LED LCD आई है जो कि कि नो पावर में हैं नो इंडिकेटर में हैं तो दोस्तों आज हम इसको रिपेर करेंगे और मैं आपको बता हूँ इसमें क्या प्रोबलम और यह किसकी वज़े से कि स्टेंडवाई नहीं हो रही है तो दोस्तों मेरे वीडियो पर आप बने रही है और लाज टक देखिए तो मैंने यह उपन कर लिए और मैं इसको पावर देख लिया है तो दोस्तों सबसे पहले हम इसकी सप्लाइज चेक करेंगे हमारी सप्लाइज से इसके वोल्टेज इस कार्ड़ पर पहुँच रहे नहीं पहुँच रहे ति देख इसकार्ड़ पर हमागे थ ह्री प्रेग बोल्डेज पहुंच रहे हैं जईरे इस बोल्ट कि आए और इसमें दोस्ते एकट्वी पहाईच चलते है उसको हम check करंगे कि supply पहुच रही है रही है या नहीं पहुच रही है ....-ista, देखें दोस्तों यहां पर यह दो रेगुलेटर लगे हुए हैं सबसे पहले हमले इंकी supply चेक करंगे कि यह supply input और output इंपर आ रही है या नहीं आ रही है मैं जूम करके दिखाता हूं आपको देखेंगे यह हमारे दो रेगुलेटर है देखिए इस पर हमारे इनपुर्ट जो सप्लाई आ रही है हमारी 12 वोल्टेज की सप्लाई आ रही है और उसके बाद यह आउट कर रहा है देखें आउट यह 4.75 वोल्टेज की सम्टिंग आउट कर रहा है और नेक्स्ट जो हमारा रेगुलेटर है नेक्स्ट रेगुलेटर हमारा यह आ जाता है इसके बरावर वाला यह हमार नेक्स्ट रेगुलेटर है सबसे पहले हम इसकी इनपुर्ट सप्लाई देखांगे और उसके बाद आउट्पुर्ट सप्लाई देखांगे तो दोस्तों उसके बाद हमारी अजाती है उसके बाद हमारी डाए已经 supply और कि एक दा गे जाती है और इसबाइए सप्लाई आ जाती आ जाती है हैब हम अजैस पे पर और सप्लाई पर वोल्टेज वेजर करणे इसकी यहाँ पर जो है यह 1.8 वोल्टेज इस पर मिलने चाहिए हमें और इन्पुट हमें इस पर 12 वोल्ट ही मिलने चाहिए इस पर हमें 12 वोल्टेज 30 वोल्टेज के आसपास सम्टिंग मिल रहे हैं और आउट्पुट हम वोल्टेज चेक करेंगे इसके 1.8 जो कि हमारे इतने ही वोल्टेज होने चाहिए 1.8 वोल्टेज इस पर हमारे प्रिजेंट है देखें यह नो इंडिकेटर में है और उसके बाद जो हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है हमें इसकी सप्लाई चेक करने होगी कि इस पर प्रिजेंट है या नहीं है तो दोस्तों हमें इस पर चेक करने होगी इसकी सप्लाई पर इस पर फ्लैस आई सी पर कि हमारे इस पर वोल्टेज प्रिजेंट है या नहीं है जो हमारे इस पर जो वोल्टेज आंगे दोस्तों इ यहां पर 5 5 आई जो कि हमारे इस पर पहुंच रहे हैं कि यहां पर हमारे एक और गोलीटर हो आज तो सबसे पहले भी श्रक्राइब करने देगे इस पर भी हमारी एविलेटर पर सप्लाई प्रिजेंट है इन्पुट 12 वोल्टेज और आउट्पुट चेक करेंगे देगे आउट्पुट वोल्टेज इस पर कोई आउट्पुट वोल्टेज नहीं सो रहा है दोस्तों तो सबसे पहले हम इस पर जो हमें इसके लिए नहीं मिल रहे है तो सबसे पहले दोस्तों मैं इस पर चैक करना होगा कि स्पर किसी प्रिकार की हमारी सो टिंग तो नहीं है और उसके इसाब तो आपसे हमें चेक करना होगा कि इस पर 1.2 वोल्ट हमें क्यों नहीं मिल रहे हैं दोस्तो अगर जो मेरी वीडियो पर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं अगर्य आप तक नहीं नहीं वीडियो समय पर पहुंच सकें तो दोस्तो मैंने इसको च्याया यह राइन चेक किया इस पर किसी प्रकार की हमारी कोई नहीं है तो दोस्तों किया करने सबसे पहले हम इस यिस को ल को कोईपर बन पोइंट निय ref standards देंगे या diferen इसक रचेंज करनी होगी यह लगत तभी इसक रचेंज करके हमें धेखार घ् dishon Gospel Eldag टेली बॉट नहीं व reproduce इसके ऐसे का लगा हुग ह्पश्वाने इसको एक र्लाइट करे डेलो इसको हमी इसको दोस्तों मैं एक रोगलेक्टाइर लगा इंपुट जो है 12 वोल्टेज दिये हैं और यहां से इसको मैंने 12 वोल्टेज की सप्लाई दिये इस रेगुलेटर को और दोस्तो इस पर मैंने एक कोई जंपन नहीं किया है क्योंकि यह डाइड़ लिया में 1.2 वोल्टेज आउट करता है और मैंने 1.2 वोल्टेज इस कोई यहां से ओपन किया है और ओपन करके मैंने इस पर 1.2 वोल्टेज दिये हैं तो दोस्तों मैं इसको स्टार्ट करके देखता हूं कि हमारी LED स्टार्ट होती है यह नहीं होती है दोस्तों मेरी LED स्टार्ट हो चुकी है इसमें ग्रीन इंडिकेटर आ चुका है देखो मैं आपको इसको सीदी करके दिखाता हूं देखे दोस्तों हमारी LED अब OK हो चुकी है दोस्तों अबर वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लिस लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रू करें